हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे। टॉपिक का नाम है parabola by tangent method और आज हम इसका फर्स्ट प्रॉब्लम स्टडी करेंगे। क्वेश्चन आपके सामने है, देखो जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है, क्वेश्चन में लिखा है draw a parabola of base 70 mm and height 50 mm by tangent method. तो चलो इसका सॉल्यूशन बनाएंगे, लेकिन सॉल्यूशन ड्रॉ करने के पहले आपको parabola की थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं। देखो parabola किस तरह से होता है, तो देखो parabola जो शेप है ये हमें इस तरह से कुछ ड्रॉ करना है। ये engineering drawing and engineering graphics ये सब्जेक्ट में आता है। इसके पहले ऑलरेडी हमने how to draw ellipse उसके ऊपर भी वीडियो बनाए थे, पूरा डिटेल में हमने उसमें बताए थे कि इलिप्स क्या होता है, किस तरह से कौन से कौन से मेथड होता है, और हमने उसमें आर्क ऑफ सर्कल मेथड का फर्स्ट प्रॉब्लम वहां पे स्टार्ट किए थे। यहाँ पे हम parabola स्टार्ट कर रहे हैं और parabola का first problem by tangent method आज हम ड्रॉ करेंगे। parabola कुछ ऐसा होता है, ठीक है। parabola का बेस जो है, देखो parabola का बेस ये यहाँ पे होता है उसका बेस, और parabola की हाइट जो है वो इस तरह से यहाँ पे होती है, ठीक है। यहाँ पे parabola की हाइट होती है। जनरली parabola का बेस और हाइट जो है वो दिया होता है, अगर नहीं दिया हो तो बेस और हाइट फाइंड आउट करने के लिए कुछ ना कुछ कंडीशन दी होती है। तो फिलहाल ये जो parabola है ये किस तरह से ड्रॉ करना है बाय tangent method वो समझना है। देखो क्वेश्चन में एक बार अगर हम पढ़ेंगे, क्वेश्चन में लिखा है draw a parabola of base 70 mm। यहाँ पे बेस दिया है parabola का 70 mm, it means यहाँ से लेके यहाँ तक का लेंथ है 70 mm, और हाइट दिया है 50 mm, it means ये जो हाइट है ये दिया है 50 mm। तो चलो ये parabola हम ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल सिंपल है, आ, कैसे ड्रॉ करते हैं जरा ध्यान से देखो, और हमारे साथ साथ आप लोग भी ड्रॉ करो ताकि वीडियो देखने के साथ साथ आपकी ड्राइंग की भी प्रैक्टिस हो जाए। ये जो parabola है इसको ड्रॉ करने के नंबर ऑफ मेथड्स है। वैसे सिलेबस में ज्यादातर टू टाइप की मेथड्स आती है। पहला है parabola by tangent method और दूसरा है parabola by rectangular method, it means by oblong method. तो जनरली ये जो दो मेथड है ज्यादातर engineering drawing and engineering graphics के सिलेबस में ये दोनों मेथड ही होते हैं। अगर आपके सिलेबस में और कोई दूसरा मेथड है टू ड्रॉ अ parabola तो आप हमें कमेंट करके बताओ, हम उसके ऊपर भी आपको वीडियो बना के देंगे, ठीक है। तो चलो ये parabola अब हम ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। तो किस तरह से ड्रॉ करेंगे देखिए, बेस और हाइट दिया है जैसा हमने कहा था। तो चलो सबसे पहले बनाएंगे बेस। बेस दिया है कितना, यहाँ पे 70 mm, तो ये हम 70 mm का यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे। और ये जो हम कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं ये हम रफली कर रहे हैं, मतलब आ, हम कोई भी ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट्स का स्पेशली यहाँ पे यूज नहीं कर रहे, ये हम रफली बता रहे हैं बोर्ड पे। आप इसको फेयरली ड्रॉ करना, ठीक है, अपने ड्राइंग बुक में या स्केच बुक में। वैसे इसके पहले ऑलरेडी हमने आ, इसका फेयर वर्क उसके ऊपर वीडियोस बनाए थे, वो वीडियोस आप देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे। उसका लिंक हमने आज के वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आपको पूरी प्लेलिस्ट का लिंक दे देते हैं, वहां से आप वेराइटी ऑफ parabola के वीडियोस देख सकते हैं जो इसके पहले भी हमने लिए थे, ठीक है। ये हम आपको यहाँ पे रफली बता रहे, देखो किस तरह से ये ड्रॉ होता है। तो सबसे पहले हमने parabola का बेस यहाँ पे ड्रॉ कर लिए। parabola का बेस क्या है, सेवेंटी एम एम, तो ये हमने सेवेंटी एम एम का बेस ले लिए। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आ, इसका मिड पॉइंट ले लेना है, ठीक है। यहाँ पे बेस को हम नेमिंग दे देंगे, base that is A B, A B is the base. यहाँ पे कहीं ना कहीं मिड पॉइंट आ रहा है, एक मिनट चेक करने दो। यस, तो ये मिड पॉइंट यहाँ पे है और अब आपको क्या करना है, यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल लेना है, यानी परपेंडिकुलर लाइन आपको यहाँ ड्रॉ करना है। तो परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के लिए आप प्रोटेक्टर का यूज करो, प्रोटेक्टर यानी डी जिसको आप बोलते हैं, और ये प्रोटेक्टर यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा रखो एग्जैक्टली, और यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल ले लो और यहाँ पे क्या करो, उसका हाइट ले लो। हाइट कितना है 50 mm, तो पूरा हाइट जो है 50 mm यहाँ पे आपको ड्रॉ करना है एग्जैक्टली वर्टिकल। और ये जो बेस और हाइट है ये आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है, it means ना ज्यादा डार्क ना ज्यादा फेंट। तो ये जो हमने हाइट बना दी है, यहाँ ऊपर का पॉइंट जो है इसको हम कहेंगे पॉइंट सी, और यहाँ पे हम कहेंगे चलो यहाँ पे पॉइंट डी दे देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये बेस है, ओके, और बेस का मिड पॉइंट लेके परपेंडिकुलर हमने हाइट ले ली है 50 mm। अब इसके बाद पैराबोला का रिमेनिंग कंस्ट्रक्शन, पैराबोला ड्रॉ करने के लिए क्या करना है, देखो टेंजेंट मेथड से हमें ड्रॉ करना है। तो अगर टेंजेंट मेथड से ड्रॉ करना है तो जो भी पैराबोला हमें ड्रॉ करना है वो टेंजेंट के थ्रू ड्रॉ करना है। अब ये कैसे होता है जरा समझ लो। आपको क्या करना है, जो हाइट आपने लिए है, कितना हाइट लिए है 50 mm, आपको क्या करना है, ये हाइट को डबल करना है। क्या करना है, हाइट को डबल करना है। हाइट है 50 mm तो हाइट को डबल करो तो वो हो जाएगा 100 mm। It means यहां से और आपको ऊपर एक्सटेंड करना है, ठीक है। तो एक मिनट, यहाँ पे ये देखो, यहाँ तक, यहाँ तक है 50 mm, यहाँ पॉइंट दे देते, ठीक है। इसको और ऊपर एक्सटेंड करना है 50 mm, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको नीचे कर लेते हैं। अब देखो यहाँ से हम इसकी हाइट चढ़ा देंगे, हम इसको और इसको डबल करना है तो ये हम डबल कर लेंगे। अब 100 mm की हाइट ले ली है, ये पूरी हाइट है 100 mm। जो ऊपर पॉइंट है उसका कहो पॉइंट ओ। देखो नेमिंग आप कुछ भी दे सकते हैं, ये जो हमने नेमिंग दिया है वही नेमिंग देना जरूरी नहीं है, ठीक है। वैसे भी क्वेश्चन में कोई नेमिंग दिया नहीं है, आप अपने हिसाब से ए बी सी डी जो आपको देना है दो। तो इस तरह से अब आपको क्या करना है, अब आपको ये ओ से लेके ओ से लेके ए एंड ओ से लेके बी आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। ओ से ए एंड बी, तो देखो ये किस तरह से ज्वाइंट होता है। ओ से ए बी ज्वाइन करेंगे, ये देखिए ये ओ से ए, ओ टू ए ज्वाइंट हो गया। अब ओ टू बी ज्वाइन कर लो, ओके। अब इसके बाद आपको क्या करना है जरा ध्यान से समझो। अब आपको ये ओ ए और ये ओ बी को डिवाइड करना है। कितने पार्ट में डिवाइड करना है जरा ध्यान से सुनो। ये ओ ए एंड ये जो ओ बी है इसको मैक्सिमम पॉसिबल पार्ट्स में डिवाइड करो। ये जो ट्रायंगल बना है ये एक आइसोस्केलस ट्रायंगल है, ठीक है। It means O A and O B का लेंथ सेम है, तो अगर ओ ए ओ बी सेम है तो इन दोनों को मैक्सिमम पॉसिबल पार्ट्स में डिवाइड करो। तो ये लेंथ क्या आएगा, ये लेंथ आएगा लगभग 105 mm। देखो जो हम लिख के दे रहे हैं वो ध्यान से देखो, ये जो 105 mm है ये एग्जैक्ट उतना ही आएगा। हमने इसको ऑलरेडी ड्राइंग बुक में चेक किया है। आपको बेस लेना है 70 mm, मिड पॉइंट लेके हाइट चढ़ाना है 50, फिर और हाइट चढ़ाना है 50। ओ आप ए और बी को ज्वाइन करोगे तो ये जो ओ ए एंड ओ बी है ये दोनों लेंथ जो है ये 105 mm के आएंगे कंफर्म।
अब आपको क्या करना है, जैसा हमने कहा OA and OB को मैक्सिमम पॉसिबल पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो बताओ कि OA and OB आप मैक्सिमम से मैक्सिमम कितने पॉसिबल पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको 5 5 mm के अकॉर्डिंग 21 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। 5 5 mm के अकॉर्डिंग मैक्सिमम पार्ट्स वो है 21, उससे और ज्यादा पार्ट में डिवाइड करना आपको जो है बहुत मुश्किल हो जाएगा। 5 5 mm के अकॉर्डिंग आप 21 पार्ट्स में डिवाइड करो, ठीक है, 5 mm ईच। ओके, अब यहाँ पे जो है देखो यहाँ पे किस तरह से डिवाइड करना है। अब आपको स्केल लेना है, स्केल ले लो, आपके पास जो भी स्केल है वो स्केल आपको ऐसा से, ऐसा पुट करना है OA के ऊपर और इसको 5 5 mm के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिवाइड करना है और OB को भी 5 5 mm के अकॉर्डिंग डिवाइड करना है। आप कहेंगे 5 5 mm लेना जरूरी है क्या, 1 1 सेंटीमीटर लिए तो क्या होता, जैसे 105 mm है तो 105 को 1 1 सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग डिवाइड करो, इधर भी और इधर भी, नहीं 1 1 सेंटीमीटर नहीं, 5 5 mm लो, क्योंकि पार्ट्स जितने पास में होंगे और जितने ज्यादा होंगे उतना आपका पैराबोला अच्छा बनेगा। अगर आपके पार्ट्स कम होंगे और अगर वो दूर दूर होंगे तो आपका पैराबोला अच्छा नहीं बनेगा। वो इसीलिए क्योंकि यहाँ पे parabola by tangent method में जो पैराबोला ड्रॉ करना है वो हमें क्रॉस सेक्शन पॉइंट से ड्रॉ नहीं करना है। यहाँ पे जो भी पैराबोला ड्रॉ करना है वो टेंजेंट के थ्रू ड्रॉ करना है, तो यहाँ पे कोई भी क्रॉस सेक्शन पॉइंट नहीं आएगा। जबकि इसके पहले हमने जो भी इलिप्स या पैराबोला बनाए थे उसमें हमने क्रॉस सेक्शन पॉइंट्स निकाले थे। जैसे for example cross section point मतलब क्या है, जैसे ऐसे ये देखो, ये ऐसे ऐसे आर्क के थ्रू जो है ऐसे क्रॉस सेक्शन पॉइंट्स आया था, ऐसे यहाँ पे पॉइंट आया था या दूसरा यहाँ तीसरा, फिर इनको हमने ऐसे ज्वाइन किए थे तो ऐसे कर्व गया था क्रॉस सेक्शन पॉइंट के थ्रू। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं रहेगा, यहाँ पे जो भी ड्रॉ होगा ना टेंजेंट के थ्रू ही ड्रॉ होगा, इसलिए आपको OA and OB को मैक्सिमम पॉसिबल पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक है। तो चलो फाइनली अब हम इसको डिवाइड कर लेते हैं 21 पार्ट्स में, इधर और उधर। तो ये हम यहाँ पे रफली 21 पार्ट्स दे देते हैं। तो ये देखिए हमने दोनों साइड को 21 पार्ट्स में डिवाइड किया है। अब यहाँ पे नेमिंग किस तरह से देंगे जरा ध्यान से देखो। नेमिंग हमेशा आपको अपोजिट वे से देना है। अपोजिट में मतलब ये है कि लेफ्ट साइड में अगर आप नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो दूसरे साइड में ऊपर से नीचे आना है, ठीक है। तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। तो ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, सभी हम नेमिंग दे देते हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पे नेमिंग दे दिया है, हमने यहाँ पे नीचे से ऊपर दिए one two three four up to twenty twenty one और यहाँ पे ऊपर से नीचे आया one two three four up to twenty twenty one, ठीक है। इस तरह से आपको नेमिंग देना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, स्केल लेके इन सभी को सीधा सीधा ज्वाइन करना है। वन को वन से ज्वाइन करना, टू को टू से ज्वाइन करना, थ्री को थ्री से ज्वाइन करना, फोर को फोर से ज्वाइन करना, ठीक है। और ये सभी आपको यहाँ पे सेमी डार्क ड्रॉ करना है। It means ना ज्यादा डार्क ना ज्यादा फेंट, ठीक है। तो चलो हम यहाँ पे ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। वन को वन से ज्वाइन करो, टू को टू से ज्वाइन करो। देखो हम आपको एक ज्वाइन करा के बताते हैं, फिर जो है एक साथ हम ज्वाइन कर लेंगे।
ये यहाँ पे हम रफ में ड्रॉ कर रहे हैं तो थोड़ा सा ये कम ज़्यादा हो सकता है, तो इस बात का ध्यान रखो। ये देखो, ये वन टू वन हम ज्वाइन कर दिए, उसके बाद फिर हम ये टू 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 ज्वाइन कर देंगे, फिर हम ये थ्री टू थ्री ज्वाइन कर देंगे, फिर इसके बाद फोर टू फोर ज्वाइन कर देंगे, उसके बाद फाइव टू फाइव ज्वाइन कर देंगे। इसी तरह से चलना है आखिरी तक। तो चलो इसको पूरा कर लेते हैं। तो ये देखिए फाइनली हमने कंस्ट्रक्शन पूरा कर लिया है। वन से वन, टू से टू, थ्री से थ्री, फोर से फोर, फाइव से five, up to twenty twenty one तक सभी लाइंस हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिए हैं। और सब कुछ ड्रॉ होने के बाद, it mean सब लाइंस ड्रॉ होने के बाद देखो अपने आप ही यहाँ पे पैराबोला बन चुका है। यहाँ पे आपको ये जो अंदर में पैराबोला मिला है इसको अल, आपको अलग से पेंसिल से घोटने की जरूरत नहीं है, उसको एज इट इज रहने दो। अगर आप इसको पेंसिल से फिर से डार्क करने को जाओगे ना तो आपका जो पैराबोला है जो बहुत अच्छा आया है ये खराब हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए इसको एज इट इज ऐसे ही रहने दो। इसीलिए हमने आपको कहा था ये जो लाइन है ये आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है। और फाइनली ये पैराबोला ये कंप्लीट हो चुका है। अगर आप प्रॉपरली चेक करेंगे ये जो पैराबोला का जो टॉप कर्व है ये पॉइंट सी से पास होगा। पॉइंट सी इट मीन जो हाइट है ना, हाइट क्या दिया है 50 mm, तो ये सी डी का लेंथ क्या था 50 mm था ना, तो ये बराबर पॉइंट सी से पास होगा, ठीक है। और ये पूरा पैराबोला कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे डायमेंशंस लिखना है, बेस है 70 mm और हाइट है 50 mm, ये इस तरह से आपको शो करना है। और ये कंप्लीट सॉल्यूशन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये पूरा सॉल्यूशन हो गया। एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो आपको ऐसा ड्रॉ करना है। और ये पैराबोला परफेक्ट तब आएगा जब आप OA एंड OB को मैक्सिमम पॉसिबल पार्ट्स में डिवाइड करोगे। जितने ज्यादा पार्ट में डिवाइड करोगे ना उतना पैराबोला अच्छा बनेगा। अगर आपने OA एंड OB को वन वन सेंटीमीटर लेके अगर आपने ड्रॉ किए होते, आप एक काम करो, आप यही सॉल्यूशन जो है वो रफ में वन वन सेंटीमीटर लेके जो है इधर वन वन सेंटीमीटर लेना और फिर लाइंस ड्रॉ करना, वो पैराबोला देखना अच्छा नहीं बनेगा, अपने आप पैराबोला का कर्व नहीं आएगा, वहां पे दिक्कत जाएंगी। अगर आप फाइव फाइव एम एम के ट्वेंटी वन पार्ट्स लेंगे ना तब जाके पैराबोला बहुत अच्छा बनेगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखो। तो इस तरह से फाइनली क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये पूरा सॉल्यूशन बनके तैयार है। ये आप अपनी ड्राइंग बुक में जरूर से ड्रॉ करो। ये था पैराबोला बाय टेंजेंट मेथड का फर्स्ट प्रॉब्लम। इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे और दूसरे मेथड भी हमें कवर करना है ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.